Hello friends, welcome to my channel. और चलिए प्रोसीड करते हैं हमारे नेक्स्ट पर्टिकुलर Lesson से, हमारा GATE 2019 का course engineering mathematics in 100 days. So guys, जैसा कि हम लोग का अभी पर्टिकुलर डे 1 चल रहा है और डे 1 का हम लोगों ने पार्ट 1 कंप्लीट किया और पार्ट 2 में हम लोग रिमेनिंग टॉपिक पे डिस्कस करेंगे कि Engineering Mathematics का जो हमारा कोर्स ओवरव्यू है, उस कोर्स ओवरव्यू में हमारा पार्ट 2 कैसा होने वाला है। ठीक है, तो गाइस जैसा कि हम लोगों ने पार्ट 1 में ऑलरेडी लीनियर अलजेब्रा और कैलकुलस एंड वेक्टर एनालिसिस हम लोगों ने कंप्लीट किया और जिसके लिए हम लोगों ने टोटल डेज कंज्यूम की 33 डेज, जहां पर हमारा पहला 25 डेज होगा linear algebra and calculus, then उसके बाद हमारा नेक्स्ट 5 डेज जो होगा वो हमारा होगा रिवीजन, और उसके बाद हम लोग 4 डेज दिए हैं वेक्टर एनालिसिस के ऊपर। Now guys, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Engineering Mathematics में डिफरेंशियल इक्वेशंस, और इस पर्टिकुलर डिफरेंशियल इक्वेशंस को मैंने 14 डेज टोटल टाइम दिया है because differential equation is one of the most complex topics आपको लगेगी पूरे Engineering Mathematics में, तो इसे हमें बहुत अच्छे तरीके से सीखनी है। तो हमारा जो डे 34 से कोर्स स्टार्ट होगा डे 37 तक, जहां पर हम लोग 4 डेज दिए हैं फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन सीखने के लिए, जहां पे मैं प्रोसीड करूंगा with the topic differential equation. ठीक है, डिफरेंशियल इक्वेशन में सबसे पहले हम लोग सीखेंगे कि डिफरेंशियल इक्वेशंस को किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, उसमें सबसे पहला टॉपिक जो हमें सीखने का होगा वो होगा ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशंस। ठीक है, और उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है गाइस वो है order and degree of a differential equation. यहाँ से कभी कभी क्वेश्चन पूछती है। ठीक है, तो इस टॉपिक को हमें बहुत अच्छे तरीके से सीखना है क्योंकि इस टॉपिक से हमारा पीएसयूज में भी क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, order and degree of a differential equation. उसके बाद हमें देखनी है कि differential equation of a first order first degree कैसा होता है और उसे सॉल्व करने के लिए हमें हमारा अप्रोच कैसा होना चाहिए। ठीक है, so first order first degree का डिफरेंशियल इक्वेशन हमें सीखना है। उसके बाद हमें देखना है solution of a differential equations और वहां पे जंप करनी है हमें variable separable form. Variable separable form किस तरीके से हमें डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करने में मदद करता है, उस पर्टिकुलर सॉल्यूशंस को हम देखेंगे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट एजेंडा होगा फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन में होमोजीनियस इक्वेशन सीखने का। ओके, होमोजीनियस इक्वेशंस के बाद हम लोग जंप करेंगे regarding the linear differential equation, okay, Bernoulli's equations, exact differential equation, and ये हमारा total first order differential equation then complete करेंगे। ठीक है, so many topics to discuss और इस ईच एंड एवरी टॉपिक में हमारा सब टॉपिक होगा। सब टॉपिक्स में बहुत सी स्मॉल स्मॉल टॉपिक्स जो होगी, जो कि GATE के लिए और पर्टिकुलरली इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट सीखने के लिए जरूरी होगी, मैं आपके सामने लाऊंगा। और एट the end हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है GATE प्रॉब्लम सीरीज, जहां पर एटलीस्ट हम लोग 10 से 15 प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे for the first order differential equation, so that हमारा कॉन्सेप्ट इस टॉपिक पे क्लियर हो जाए। तो डिफरेंशियल इक्वेशंस का पहला जो 4 डेज होगा वो हम लोग देने वाले हैं first order differential equations. Okay guys, फिर उसके बाद जंप करेंगे हमारा डिफरेंशियल इक्वेशंस में नेक्स्ट, 3 days higher order differential equation सीखने के लिए। और इस हायर ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशंस में आपको बहुत तरीके की डाउट्स आती है, तो मैं आपको बता दूं, इसमें सबसे पहले हम लोग जंप करेंगे लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशंस, उसके बाद हमें सीखेंगे determination of a complementary function. Okay, then हम लोग सीखने वाले हैं particular integral, homogeneous linear differential equations and Euler's equation. So guys, इसमें 3-4 इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो हमें ध्यान देनी है और ये थोड़ी कॉम्प्लेक्स टॉपिक्स आपको लगेगी, बट मैं बहुत ही कोशिश करूंगा आपको सिंपलेस्ट फॉर्म में एक्सप्लेन करने के लिए, और इसीलिए मैंने ईच एंड एवरी टॉपिक को डे वाइज डिवाइड किया है सो that आपके लिए भी ये सिंपल हो और समझने में आसानी हो। ओके सो गाइज, इसके बाद हम लोग जंप करने वाले हैं, हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो होगा वो initial and boundary value problem के ऊपर होगा। इसमें मैंने 3 दिन दिया है, बट 3 दिन लगेगा नहीं, 2 दिन में मैं ये टॉपिक खत्म कर दूंगा। ओके सो इस initial and boundary value problem में हम लोग स्टार्ट करेंगे with the initial value problem, then हम लोग फिर खत्म करेंगे बाउंड्री वैल्यू प्रॉब्लम। और इससे रिलेटेड GATE में जितने प्रॉब्लम्स आए हुए हैं या हमारे कुछ सैंपल प्रॉब्लम्स होंगे जो कि GATE के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, then guys हम लोग जंप करेंगे, हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा जो इस पर्टिकुलर कोर्स का, इस पर्टिकुलर Lesson में डे 44 से डे 47, जो कि हमारा होगा पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन। ओके, इस पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन को हमें बहुत अच्छे तरीके से सीखनी है। इसको किस तरीके से सॉल्व करते हैं, यहाँ पर भी हमारा कॉन्सेप्ट आता है होमोजीनियस फंक्शन का, यूलर्स थ्योरम्स का, फिर composite functions and error and approximations. So guys, आप देख रहे हो ना, each and every small topics को हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं और each and every small sections हमारे GATE के लिए जितनी भी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स होगी सारे को हम लोग कवर करेंगे, जिससे कि हमारे GATE में एटलीस्ट Engineering Mathematics में हम लोग 15 out of 15 marks at least gain कर पाए। ओके सो गाइस, ये हमारा डिफरेंशियल इक्वेशंस का सेकंड पोर्शन हुआ। इसके बाद हम लोग करेंगे गाइस कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में। तो जैसा कि हम लोगों ने, फिर से मैं आपको रिवाइज करवा दूं कि हम लोगों ने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया लीनियर अलजेब्रा, उसके बाद हम लोगों ने जंप किया हमारा कैलकुलस पोर्शन, then हम लोगों ने देखा vector analysis and then after that हम लोगों ने जंप किया हमारे डिफरेंशियल इक्वेशन, जहाँ पे मैंने एटलीस्ट 14 डेज उस पर्टिकुलर टॉपिक को सीखने के लिए मैं देने वाला हूँ। Then guys हम लोग जंप करेंगे रिगार्डिंग कॉम्प्लेक्स एनालिसिस। ये one of the most easiest topics है आफ्टर लीनियर अलजेब्रा गाइस, और इस टॉपिक में हम लोग 8 दिन देंगे। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि लीनियर अलजेब्रा से आप देख लीजिए एटलीस्ट आपको 2 क्वेश्चंस मिलेगी आपकी Engineering Mathematics में, तो आपको 4 मार्क्स आपको लीनियर अलजेब्रा से 3 से 4 मार्क्स मिल जाएगा, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस से आपको 2 से 3 मार्क्स मिल जाएगा। ठीक है, तो इस टॉपिक को मैं 8 दिन दिया हूँ। ये टॉपिक बहुत ही ईजी है और बहुत ही जल्दी हम लोग आसानी से खत्म करेंगे, क्योंकि इस टॉपिक को आप एग्जाम में भी अगर आएगा तो इससे सॉल्यूशंस आप बहुत आसानी से निकाल सकते हैं, आपको इस टॉपिक में बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस फील होगी। ठीक है, तो ये टॉपिक में सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे एनालिटिक फंक्शन क्या होती है, इसे हमें बहुत अच्छे तरीके से सीखना है। इस टॉपिक में सबसे पहले हम लोग देखेंगे basic terminology in complex function, क्या क्या टर्मिनोलॉजी यूज होती है कॉम्प्लेक्स फंक्शन डिफाइन करते वक्त। उसके बाद हम लोग जंप करेंगे फंक्शन ऑफ कॉम्प्लेक्स वेरिएबल क्या होता है, limit of a complex function क्या होती है, इसे सीखने की कोशिश करेंगे। Then हम लोग जंप करेंगे guys regarding continuity of a complex function, differentiability of a complex function, Analytic function, harmonic function, singular point and at the end of the lesson guys हम लोग डिस्कस करेंगे गेट प्रॉब्लम सीरीज के ऊपर, जहां पर हम लोग इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आए हुए हैं एटलीस्ट 5 से 10 प्रॉब्लम हम लोग सॉल्व करेंगे, जिससे हमारा एनालिटिक फंक्शन वाला पार्ट भी अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। Okay, so guys after that हमारा कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में नेक्स्ट टॉपिक आता है जो कि हम लोग डे 51 से डे 52 जो कि हमारा टारगेट है क्लियर डिस्कस करने का, जहां पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कॉचीज इंटीग्रल थ्योरम। बहुत ही सिंपल फंडा है गाइस, बहुत सिंपल फॉर्मूला है। इस फॉर्मूला के बेसिस पे हम लोग कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और इस फॉर्मूला से क्वेश्चंस एग्जाम्स में आती है। ओके, सो हमें इस पर्टिकुलर टॉपिक को अच्छे से सीखना है। Okay, after completing Cauchy's integral theorem हम लोग जंप करेंगे गाइस हमारे नेक्स्ट टॉपिक कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में, जो कि हमारा होगा टेलर्स एंड लॉरेंट सीरीज के ऊपर। ये टॉपिक में सिर्फ और सिर्फ हमें फॉर्मूलाज लर्न करनी है कि टेलर सीरीज में क्या फॉर्मूला यूज होता है, कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स है। Then Maclaurin series, Laurent series, ये तीन सीरीज के हमें फॉर्मूलाज और उससे रिलेटेड प्रॉब्लम देखेंगे किस तरीके से सॉल्व की जाती है। तो बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, डे 53 डे 54 इनफ होगा, 2 दिन इसमें हम लोग ये सारे टॉपिक को अच्छे तरीके से क्लियर कर लेंगे। डे 55 जो होगा उस पर्टिकुलर डे में हम लोग सिर्फ और सिर्फ रेसिड्यू थ्योरम सीखेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है गाइस और इस कॉन्सेप्ट से एग्जाम में क्वेश्चंस भी पूछी जाती है, तो हमें इसे टॉपिक को बहुत अच्छे तरीके से सीखना है। ये टॉपिक आप स्टार मार्क कर दीजिए, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये टॉपिक रेसिड्यू थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट है आपके गेट के लिए। Okay, and then after that हम लोग गेट प्रॉब्लम सीरीज देखेंगे। इस चारों टॉपिक से जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है
उसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ओके, सो हमारा कॉम्प्लेक्स एनालिसिस खत्म हो चुका है, जहां पर हम लोग कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में टोटल 8 दिन लेंगे और 8 दिन में मैंने 4 सेक्शन में डिवाइड कर दिया कौन कौन सा टॉपिक को कितने तरीके से कितने दिन के लिए पढ़ना है। ओके, सो गाइज इसके बाद हम जंप करेंगे हमारा नेक्स्ट रिवीजन टाइम, जहां पर हम लोग डे 56 से डे 60 इस पूरे 5 दिन में हम लोग रिवाइज करेंगे जहां तक जितने भी टॉपिक अभी तक सीखे हैं। From the first day linear algebra, then हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो था calculus, vector analysis, differential equation and then complex analysis. Guys 5 different topic हम लोग खत्म करने के बाद हम लोग एटलीस्ट 5 डेज देंगे सारे टॉपिक्स को फिर से रिवीजन करने को, और साथ ही साथ जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स है, फॉर्मूलाज है, हर एक स्मॉल कॉन्सेप्ट रिवाइज करने के लिए हम लोग डिस्कस कर लेंगे इस 5 दिन में जितना जल्दी हो सके। Okay, so guys after that हम लोग डे 61 पे जंप किए और डे 61 में हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आता है गाइस, जो कि हमारा है प्रोबेबिलिटी एंड स्टैटिस्टिक्स। इसलिए मैंने इसके पहले आपको एक रिवीजन का टाइम दिया सो that आपके सारे आगे के कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। मैं इस टॉपिक में 12 दिन लिया हूँ। इस टॉपिक से गाइस हर साल 4 मार्क्स की क्वेश्चंस आपको मिलेगी, 3 से 4 मार्क्स एटलीस्ट एक क्वेश्चंस आपको तो जनरल एप्टीट्यूड वाले पोर्शंस में भी मिल जाएंगे प्रोबेबिलिटी के। सो प्रोबेबिलिटी वाले पोर्शंस को हम लोग नेग्लिजेंस करते हैं, निग्लेक्ट करते हैं, बट इस टॉपिक से हमें मिस्टेक्स हो जाती है, तो हमें इस टॉपिक को बहुत अच्छे तरीके से करना है। सो डे 61 से डे 67 एटलीस्ट 7 डेज मैं दूंगा प्रोबेबिलिटी के कॉन्सेप्ट को, हर एक टॉपिक को अच्छे तरीके से सीखने का, जहां पे हम लोग स्टार्ट करेंगे with the concept of a random variable, then हम लोग जंप करेंगे with the concept of expected value, क्या होती है। Then फिर हम लोग सीखने की कोशिश करेंगे movement of a random variable and variance, binomial distribution, Poisson distribution, normal distribution and after completing all this topic हम लोग जंप करेंगे हमारे गेट प्रॉब्लम सीरीज के ऊपर, जिससे हमारी जितने भी प्रोबेबिलिटी के आज तक के जितने भी गेट में प्रॉब्लम्स आए हुए हैं वो सारे प्रॉब्लम्स को एक साथ डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, जिससे हमें एक अप्रोच समझ में आ जाएगा कि हाँ प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस को हमें किस तरीके से सॉल्व करना है, ठीक है ना। ये हमारा होगा प्रोबेबिलिटी के पोर्शंस का हमारा अप्रोच। एंड then हमारा डे 68 से डे 73 हम जंप करेंगे हमारे नेक्स्ट टॉपिक जो कि हमारा होगा स्टैटिस्टिक्स। और इस स्टैटिस्टिक्स में हमें सबसे पहले सीखना है मीन, मीडियन एंड मोड। ये तीन डिफरेंट टॉपिक्स हैं, बहुत ही स्मॉल स्मॉल पोर्शन है, हम लोग बहुत अच्छे तरीके से सीखने की कोशिश करेंगे। Then mean deviation क्या होता है, वेरिएंस एंड स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, इस टॉपिक से कुछ कुछ क्वेश्चंस आती है एग्जाम्स में जिसे हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। गाइज ये गेट प्रॉब्लम सीरीज में मैं प्रोबेबिलिटी एंड स्टैटिस्टिक्स के सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। एटलीस्ट जितने भी ब्रांचेस के क्वेश्चंस आए हुए हैं मैं सारे क्वेश्चंस को एक्युमुलेट कर रहा हूं अभी से, और जिससे मैं आपको सारे क्वेश्चंस एक साथ दिखा पाऊं और हर एक क्वेश्चंस को अगर हम लोग सॉल्व करते हैं तो एटलीस्ट हमारा कॉन्सेप्ट इस पर्टिकुलर सेक्शन में बहुत ही स्ट्रांग होगा और एटलीस्ट 4 मार्क्स अगर आए तो हम लोग यहाँ से 4 से 4 हम लोग एटलीस्ट गेन कर पाए, ठीक है। तो ये probability and statistics one of the most important topic हमारे Engineering Mathematics का, यहाँ पे हम लोग मिस्टेक करते हैं और हमें ये एटलीस्ट इस बार मेक श्योर करना है कि यहाँ से हमें मिस्टेक नहीं होनी है। ओके, तो ये हो गया हमारा नेक्स्ट टॉपिक गाइस। इसके बाद हम करेंगे लास्ट टॉपिक जो है हमारे Engineering Mathematics का, वो है हमारा न्यूमेरिकल मेथड। बहुत ही सिंपल टॉपिक है, फिर भी मैं इसमें एटलीस्ट 7 डेज लूंगा। 7 डेज में मेरा डे 74 जो होगा ये टॉपिक हम लोग एटलीस्ट नेग्लेक्ट कर देते हैं, कोरिलेशन एंड रिग्रेशन एनालिसिस, जहां पे हम लोग स्टार्ट करेंगे विद the basic concept. एक दिन में मैं ये टॉपिक डिस्कस कर दूंगा with the correlation, measure of correlation, then what is rank correlation, regression और इससे रिलेटेड अगर कुछ भी प्रॉब्लम्स आए हुए हैं उसको हम लोग डिस्कस कर लेंगे उस पर्टिकुलर Lesson में, ठीक है ना। Then हम लोग जंप करेंगे गाइस नेक्स्ट टॉपिक जो कि होगा हमारा न्यूमेरिकल मेथड में, solution of non linear algebraic equations. किस तरीके से नॉन लीनियर एल्जेब्रिक इक्वेशंस को सॉल्व कर सकते हैं with the method of a bisection method, जो कि इंपॉर्टेंट है, रेगुलर फाल्सी, न्यूटन रैप्सन। इस वाले पर्टिकुलर न्यूटन रैप्सी पे मैं डबल स्टार दे रहा हूँ, इसका फॉर्मूला आप याद कर लीजिए। इस फॉर्मूला के बेस पे अगर आपको एग्जाम में हर एक साल के बाद एटलीस्ट एक क्वेश्चन आपको दिखने वाली है, तो ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर फॉर्मूला याद है आप आसानी से सॉल्व कर लोगे, राइट। सो रेगुलर फाल्सी के बाद हमें न्यूटन रैप्सन मेथड देखना है, उसके बाद हमें गेट प्रॉब्लम सीरीज, गेट से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स है वो हम लोग सॉल्व करेंगे। Okay, day 75 and day 76।
Then हम लोग जंप करेंगे गाइस डे 77 एंड डे 78, जहां पर हम लोग integration by trapezoidal and Simpson rule, इस पर्टिकुलर 2 दिन में हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे regarding numerical differentiation, maxima and minima of a tabulated function and numerical integration. Generally ये सारी कॉन्सेप्ट्स को मैं प्रॉब्लम के साथ आपको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा, एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा, जिसके चलते आपका कॉन्सेप्ट एटलीस्ट इस पर्टिकुलर पोर्शन में वीक ना हो, आपका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो। ठीक है, सो ये हमारा डे 78 तक का प्लान गाइस। उसके बाद हम लोग जंप करेंगे डे 79 एंड 80, जो कि फाइनल पोर्शन होगा Engineering Mathematics कोर्स का, जहां पर हम लोग सीखने वाले हैं single and multi step method for a differential equation. यहाँ पर 2-3 इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है गाइस। पिकार्ड्स मेथड ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी मैं जस्ट टच करूंगा। उलर्स मेथड भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, but I will touch it. Runge Kutta method is a very important, हम लोग देख लेंगे किससे क्या होता है। Milne's predictor and corrector method, Taylor series method, और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पोर्शन है जो इस टॉपिक में हमें देखनी है वो है गेट प्रॉब्लम सीरीज। कि गेट प्रॉब्लम्स, जितने भी गेट ओरिएंटेड प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व करने का हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए और किस तरीके से इस टाइप के प्रॉब्लम्स को गेट में अप्रोच करना है, जो कि हमारा मेजर एजेंडा होगा। ओके, सो फाइनल ये हमारा डे 80 तक का प्लान था गाइज। और इसको अगर मैं रिवीजन के लिए अगर आपको मैं टाइम दूं इसके बाद, तो मैं एटलीस्ट आपको 10 दिन दूंगा रिवीजन का। यहाँ पर हम लोग हर एक दिन डे 81 से डे 90 एटलीस्ट 10 से 20 क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, पूरे जितने भी टॉपिक हम लोग सीखे हैं। ठीक है, सारे टॉपिक से हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और इस रिवीजन टाइम में मेक श्योर करेंगे कि कोई भी टॉपिक हमारा छूटा ना हो। आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, उस वक्त मैं सारे भी जितने भी डाउट्स है वो भी क्लियर करने की कोशिश करूंगा। Okay, so guys revision time आपका मैं 10 दिन दिया, इसके बाद और उसके बाद मैं और 10 दिन दूंगा जहां पे गेट प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन ही सॉल्व होंगे। ठीक है, लास्ट के 10 जितने भी दिन होगा वो हमारा गेट प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के ऊपर ही होगा। सो डे 91 से डे 100 सिर्फ और सिर्फ गेट के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन, वो GATE 1997, 1993 हो या GATE 2018 हो, हर एक ईयर के क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे गेट प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस में। हर एक ब्रांच के जितने भी Engineering Mathematics से रिलेटेड क्वेश्चंस आए हुए हैं सारे क्वेश्चंस हम लोग कवर करेंगे। ओके, सो गाइज ये है हमारा 100 days plan for an engineering mathematics. मैं पैरेलली अदर सब्जेक्ट के लिए भी लेकर आने वाला हूँ 100 डेज प्लान। मैं अपने समय के मुताबिक जितना मुझे समय मिल रहा है मैं उसके साथ ही साथ आपके लिए पब्लिश करूंगा, सो that आपके लिए भी आपकी गेट प्रिपरेशन के लिए कन्वीनियंट हो। और अगर आपको मैं इंटायर कोर्स स्ट्रक्चर में अगर आपको फिर से दिखाऊं तो टोटल आपको 100 डेज है, और 100 डेज अगर आप आज से भी काउंट करोगे तो 100 डेज आपके पास होंगे, और अगर नहीं भी है तो थोड़ा आपको ज़्यादा टाइम देना है, आपको 3-4 दिन का टॉपिक एक दिन में ही कंप्लीट कर लेना है, सो that आप 100 डेज को 30 डेज में ही कंप्लीट कर लो, क्योंकि अगर वो लेसन पब्लिश होके यूट्यूब में रहेगी या कहीं पे भी रहेगी, आप आसानी से 3-4 दिन का कोर्स, क्योंकि 10 से 15 मिनट का लेसन होगा, आपको ज़्यादा कवर करने में समय दिक्कत नहीं होगी, राइट। सो आप इसको कम समय में भी कर पाओगे। सो लीनियर अलजेब्रा से लेकर हमारा नेक्स्ट पोर्शन होगा कैलकुलस, जो कि 15 डेज, पहले 10 days, then after that revision 5 days, then vector analysis में हम लोगों ने दिया 4 डेज, डिफरेंशियल इक्वेशन में हम लोगों ने देंगे 14 डेज, then फिर रिवीजन, then हम लोग कॉम्प्लेक्स एनालिसिस सीखेंगे 8 डेज दिया मैंने, प्रोबेबिलिटी एंड स्टैटिस्टिक्स में मैंने 12 से 13 डेज दूंगा, उसके बाद न्यूमेरिकल मेथड, रिवीजन लास्ट में 10 दिन, और फिर गेट प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन में 10 दिन। सो टोटल आपको 100 डेज एक Engineering Mathematics के लिए। साथ ही साथ मैं अदर सब्जेक्ट के लिए भी आपके लिए 100 डेज का course Structure लेकर आने वाला हूं, और वहां पे भी आपको डेली वाइज आपको सब्जेक्ट्स मिलेगी। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन में प्रेस करना ना भूलें, जरूर प्रेस करें, जैसे कि जब कभी भी मैं नए लेसन पब्लिश करूंगा तो आपको उसको तुरंत इमीडिएट नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि ये डेली बेसिस पे आपको लेसन आने वाली है। ओके गाइस, तो guys thank you very much. और अगर आपको कोई भी कंसर्न हो, डाउट हो, आप मुझे पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में। साथ ही साथ आपने अगर अभी तक अनअकैडमी ऐप इंस्टॉल नहीं किया है, Unacademy learning app Google Play में जाइए, आराम से इंस्टॉल कीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐप इंस्टॉल करने के बाद Sanjay Yadav GATE करके आप टाइप कीजिए, एज एन एडुकेटर सर्च कीजिए, आपका मेरा प्रोफाइल आएगा, आप मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हो, क्योंकि मेरी बहुत सारी कोर्सेज वहाँ पे लाइव ऑलरेडी है। और मेरी बहुत सी कोर्सेज अगर मैं यहाँ पब्लिश नहीं कर रहा हूँ तो वो पैरेलली वहाँ पे पब्लिश हो रही है, तो आप दोनों जगह मुझे फॉलो कर सकते हो, सो that आप भी अपडेटेड रहोगे आपके गेट करिकुलम के लिए, ठीक है ना। तो आप मुझे वहाँ पे डायरेक्टली फोरम में डायरेक्टली डिस्कस कर सकते हो, आपके कंसर्न एरिया आप मुझे मैसेज कर सकते हो, अनअकैडमी आपको ऑप्शन प्रोवाइड करेगा। तो ये आपको ऑप्शन मिलेगी अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करने से, और साथ ही साथ आपको बहुत सारी कोर्सेज फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी, और वहाँ पे आपको ऐड नहीं मिलेगी, जो कि यूट्यूब में आपको ऐड का आता है बार बार। तो ये चीज़ आपको वहाँ पे अनअकैडमी में एक एडवांटेज मिलेगा, ठीक है। सो ये आप चीज़ आप कर लो, ओके। तो गाइज अगर आपको ये लेसन अच्छा लगा हो तो आप रिकमेंड जरूर कीजिए, अपने फ्रेंड लोगों के साथ शेयर कीजिए, सो that उनका भी गेट प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो, और डे वाइज हमारा एक टीम बहुत अच्छे तरीके से फॉर्म हो, और उस टीम के साथ हम लोग कमेंट सेक्शन में सारे जितने भी डाउट्स हैं फोरम में डिस्कस कर पाएँ। ओके सो गाइज हमारा जो नेक्स्ट लेसन होगा डे 2, जहाँ पे हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं matrix algebra. So be tune रहिए और नोटबुक रेडी कीजिए, हम लोग मैट्रिक्स अलजेब्रा से हमारी ये जर्नी 100 डेज की स्टार्ट करेंगे। Thank you guys, thank you very much.